प्रिया दर्शकों कबरों की और बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें ये बिलकुल फ्री है इससे आपका कोई हर्ज नहीं होगा लेकिन आपकी वज़ा से हमें और हमारे टीम को होसला अवश्य मिलेगा तो चलिए कबरों की और बढ़ते हैं गुरुवार 23 परवरी को आपराध नियंतरन एवं वाहन चेकिंग के दोरान अहिलियापूर थाना पुलिस द्वारा ग्राम परवतपूर में दो व्यक्ति को चोरी के मोडर सैकिल के साथ पगड़ा गया जिन्होंने पोष्टास के करम में अपना नाम पहला इम्तियाज अंसा थाना मारगो मुंडा जिला देवघर एवं दूसरे ने मुंडा प्रसाद वर्मा उम्र करीव 19 वर्स पिता बहादूर प्रसाद वर्मा ग्राम चैरा बाना तारा ठान जिला गिरडी बताया मामले की विस्तार प्रुवक जनकारी शुक्रवार को स्टिपो अनिल सिंग ने प्रेस्वारता आयोजित कर दी उन्होंने बताया कि उक्त अभियक्तों के निशान देही पर इबरार अनसारी उर्फ बोधन गीयों पिता असीन मिया ग्राम पटारी धाना नरायन पूर जिला जामतारक को गिरफतार किया गया साथ ही चोरी के सामानों को क्रेतावा विक्रेता बेंगावाद के चक्रदहा निवासी दिनेज सिंग पिता स्वरगी राजकिशोर सिंग के घर पर छापे मारी की गई चापे मारी के क्रम में दिनेश सिंग को ग्रिफतार किया गया जिनके घर से चोरी का चार मोटर पंप एवं तीन मोटर साइकल बरा मत किया गया इधर अवियुकतों के निशान देही पर पुरो मोटर साइकल चोरी से संबंदित कुल 14 कांड का उद्बेदन भी किया गया एवं मोटर साइकल चोरी के सक्री अंतर जिला गिरो का खुलासा किया गया वहीं प्रेस वारता में आने और भी खुलासे किये गए अंतर जिला बहां चोर गिरो का खुलासा हुआ है जिसमें चार अपरात कर्मी पकड़े गये हैं और इसमें पांच बाइक और पांच मोटर पंप और चारों के पास से चोरी में परियुक्त होने वाले टूल्स को बरामत किया गया है इसमें जो तीन अपरात कर्मी है जो हिल्यापुर से पकड़े गए हैं उनका नाम इम्तियाज अंसारी है इवरार उर्फ बुधन मिया है औ से और आपरात करले इसने से अपरात करता है अंधेर जो तीन अपरात करते हैं मोटरसाइकिल को लिख सेंटावी चाह बेजिते इसको रिसीव करके अनियत बेज़ता करता था एक एक संग्टीत गिरो था जिसका परदाफास हुआ है इसमें अहलियापुर थाना पुलिस और गंगावा थाना पुलिस में की भूमिका महत्पून रही है और इसमें और भी अप्राथ कर्मी संलीप थे जिनके भी उच्छा पमाली चल रही है और इस ब्रामद्गी किसमन्य प्राथ में की दश कर ली गए है और अनुसम्दान की जा रही है इसके साथ अन्य खबरों से जूले रहने के लिए इर्पया चैनल को सब्सक्राइब लाइब यों शेयर अवश्यक्रे धन्यवाद